फीफा विश्व कप 2022 का खिताब argentina देश की टीम ने फ्रांस को 4-2 से हराकर जीत लिया है। फ्रेंड्स, ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। और फ्रेंड्स मैं आपको बिल्कुल डिटेल में और टेबल के माध्यम से भी समझाने वाला हूँ। फ्रेंड्स अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो, यकीन मानिए एग्जाम में ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा जो मैंने आपको ना करवाया हो इस वीडियो में। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फीफा विश्व कप 2022 की विजेता टीम कौन सी रही है? सही आंसर है ऑप्शन ए argentina. argentina देश की टीम जो है फ्रेंड्स ये फीफा पुरुष विश्व कप 2022 की विजेता टीम रही है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ उपविजेता टीम कौन सी है, फ्रांस है। डिटेल में इस क्वेश्चन को समझते हैं। फीफा वर्ल्ड कप का फाइनल मुकाबला argentina और फ्रांस के बीच qatar के लुसैल स्टेडियम में खेला गया। argentina ने फ्रांस को पेनल्टी शूटआउट में 4-2 से हराकर खिताब अपने नाम कर लिया है। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूं कि argentina ने 36 साल बाद फीफा विश्व कप का खिताब जीता है। argentina ने फ्रेंड्स कुल मिला के 3 बार फीफा विश्व कप जीत चुकी है। पहली बार जीता था 1978 में, फिर जीता 1986 में और 36 साल के बाद जीता है 2022 में। ये आपको याद रखना है जितनी भी आपको मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी qatar देश में। qatar देश में फ्रेंड्स फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन किया गया है, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स मैं आपको qatar देश के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले आपको बताऊँ कि qatar जो है एशिया महाद्वीप में स्थित है। qatar की राजधानी दोहा है और qatar की जो करेंसी है वो है कतरी रियाल, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2022 फीफा विश्व कप का कौन सा संस्करण खेला गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी 22वां। 2022 में फ्रेंड्स फीफा विश्व कप का 22वां संस्करण यानी कि 22वां एडिशन खेला गया है। फ्रेंड्स आपको याद रखना है 22 से 22, ठीक है। ये आपको छोटा सा ट्रिक मिल गया याद करने का कि कौन सा संस्करण खेला गया है, 22वां संस्करण। अब देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो फीफा विश्व कप है, चाहे ये पुरुष का पुरुषों का हो चाहे महिलाओं का हो, ये 4 वर्ष के अंतराल पे खेला जाता है, ठीक है। तो देखो फ्रेंड्स 2022 में मैंने आपको क्या बताया कि 22वां संस्करण खेला गया है, कहाँ खेला गया, qatar देश में, ठीक है। ये तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन फ्रेंड्स पिछले वाला और अगले वाला इंपॉर्टेंट होता है। तो पिछले वाला 4 साल पहले खेला गया होगा, कहाँ पे, 2018 में खेला गया होगा, ठीक है। और 21वां संस्करण होगा, कहाँ पे खेला गया था, रूस में खेला गया था। उसके बाद फ्रेंड्स 2022 का जो अगला संस्करण है, मतलब अगला कब खेला जाएगा, 4 साल के बाद खेला जाएगा 2026 में, क्योंकि 4 साल के अंतराल पे खेला जाता है ना ये। तो 22वां का अगला एडिशन होगा 23वां, और ये कहाँ पर खेला जाएगा, अमेरिका में, मैक्सिको और कनाडा देश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को आप स्टार मार्क कर लीजिए। विश्व कप में किस खिलाड़ी को प्रतिष्ठित गोल्डन बूट का खिताब मिलता है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, सर्वाधिक गोल करने वाले खिलाड़ी को। सर्वाधिक गोल करने वाले खिलाड़ी को फ्रेंड्स फीफा विश्व कप में प्रतिष्ठित गोल्डन बूट का खिताब मिलता है, ये आपको याद रखना है। अब देखो फ्रेंड्स, फीफा विश्व कप के सर्वाधिक गोल स्कोरर को प्रतिष्ठित गोल्डन बूट का खिताब मिलता है, यही मैंने आपको बताया। अब अगला क्वेश्चन जो है फ्रेंड इसी से जुड़ा हुआ है, इस क्वेश्चन को आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। 2022 फीफा विश्व कप में किस खिलाड़ी ने गोल्डन बूट अपने नाम किया है? सही आंसर होगा option A Kylian Mbappe. Kylian Mbappe जो कि फ्रेंड्स फ्रांस के खिलाड़ी है, इस खिलाड़ी ने फ्रेंड्स 2022 फीफा विश्व कप में गोल्डन बूट का खिताब अपने नाम किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट इस क्वेश्चन को समझते हैं। एम्बाप्पे ने argentina के खिलाफ फाइनल मैच में तीन गोल कर रोनाल्डो के रिकॉर्ड की बराबरी की है और गोल्डन बूट भी अपने नाम किया है। 2002 के बाद वह सिर्फ दूसरे खिलाड़ी हैं जिन्होंने किसी विश्व कप में आठ गोल किए हैं। देखो फ्रेंड्स, इन्होंने कुल मिला के आठ गोल किए हैं, ठीक है। सर्वाधिक गोल थे कितने 2022 में? आठ गोल। तो वो किसने करे? किलियन एम्बाप्पे ने, जो कि फ्रांस के थे और इसीलिए इनको गोल्डन बूट का खिताब मिला है। और ये दूसरे खिलाड़ी बने हैं पूरे फीफा विश्व कप में जिन्होंने आठ गोल करे हैं। पहले कौन थे फ्रेंड्स? पहले थे क्रिस्टियानो रोनाल्डो। अगला क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 में किस खिलाड़ी ने सर्वाधिक आठ गोल दागे? सही आंसर होगा option A Kylian Mbappe. Kylian Mbappe जो कि फ्रांस के खिलाड़ी है फ्रेंड्स, इन्होंने फीफा विश्व कप 2022 में सर्वाधिक आठ गोल दागे हैं। अगला क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 में कुल कितनी टीमों ने हिस्सा लिया है? सही आंसर है ऑप्शन ए बत्तीस। फीफा विश्व कप में फ्रेंड्स कुल मिला के बत्तीस टीमों ने हिस्सा लिया है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 में कुल कितने मुकाबले खेले जाएंगे? सही आंसर है ऑप्शन डी चौंसठ मुकाबले फ्रेंड्स खेले गए हैं, ये आपको याद रखना है फीफा विश्व कप 2022 में। फ्रेंड्स आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि मैंने इस वीडियो में आप सभी के लिए ना फ्रेंड्स एक गिफ्ट रखा है। गिफ्ट में फ्रेंड्स क्या होगा कि मैं आपसे ना दो क्वेश्चन का टेस्ट लेने वाला हूँ लास्ट में, ठीक है। दो क्वेश्चन वही होंगे जो मैं आपको अभी करवा रहा हूँ। फ्रेंड्स जो दस लकी स्टूडेंट जो अपना आंसर बिल्कुल सही देंगे फ्रेंड्स, उनको हमारी तरफ से जो जो हमारे पूरे साल की जो करंट अफेयर की eBook है फ्रेंड्स वो बिल्कुल फ्री दिया जाएगा। फ्रेंड्स जो हमारे करंट अफेयर्स की पूरी eBook है उसमें सभी क्वेश्चन हमने टॉपिक वाइज रखे हैं। तो फ्रेंड्स आप सभी ने अपना आंसर कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है लास्ट में, और फ्रेंड्स आप अपने इस आप इस eBook को जीत सकते हो। अगला क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन कब से कब तक किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी 20 नवंबर से 18 दिसंबर तक। फीफा विश्व कप 2022 का जो आयोजन है फ्रेंड्स 20 नवंबर से 18 दिसंबर तक किया गया है, ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 का पहला मैच किन दो देशों के बीच खेला गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, qatar और इक्वाडोर। qatar और इक्वाडोर इन दो देशों के बीच में फ्रेंड्स फीफा विश्व कप 2022 का पहला मैच खेला गया है, ये आपको याद रखना है। और विजेता टीम कौन सी रही है इसमें? इक्वाडोर। नेक्स्ट क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 का आधिकारिक शुभंकर क्या था? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, लाइव। लाइव जो है फ्रेंड्स ये फीफा विश्व कप 2022 का आधिकारिक शुभंकर यानी कि मैस्कॉट है। फ्रेंड्स ये है फोटो लाइव की, ठीक है। फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन जो है ना मैं आपको फोटो से समझा रहा हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको हर क्वेश्चन को समझने में आसानी रहे। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो की क्वालिटी पसंद आ रही है, कंटेंट पसंद आ रहा है और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। कॉमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दीजिए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, फीफा विश्व कप 2022 का आदर्श वाक्य क्या था? सही आंसर होगा option B, now is all. Now is all जो है फ्रेंड्स फीफा विश्व कप 2022 का आदर्श वाक्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, फीफा विश्व कप में सबसे ज़्यादा 26 मैच खेलने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सही आंसर होगा option A, Lionel Messi. Lionel Messi जो कि फ्रेंड्स argentina देश के खिलाड़ी हैं, ये फीफा विश्व कप में सबसे ज़्यादा 26 मैच खेलने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। अगला क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 में किस खिलाड़ी ने हैट्रिक गोल दागे हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, उपयुक्त ए और बी, किलियन एम्बाप्पे जो कि फ्रांस के हैं और गोंसालो रामोस जो कि पुर्तगाल देश के हैं। फ्रेंड्स इन दो खिलाड़ियों ने फ्रेंड्स फीफा विश्व कप 2022 में हैट्रिक गोल दागे हैं। फ्रेंड्स हैट्रिक गोल का मतलब है कि जिन खिलाड़ियों ने लगातार तीन गोल दागे हैं। अगला क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन कितने वर्ष के अंतराल पर होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, चार वर्ष के अंतराल पर। फीफा विश्व कप 2022 का जो आयोजन है फ्रेंड्स ये चार वर्ष के अंतराल पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 का उद्घाटन समारोह किस स्टेडियम में हुआ है? सही आंसर है option A, Al Bayt stadium. Al Bayt stadium जो कि फ्रेंड्स qatar में है, यहाँ पर फीफा विश्व कप 2022 का उद्घाटन समारोह हुआ है। फ्रेंड्स आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बताओ अल बायत स्टेडियम किस देश में है, तो आपका आंसर क्या होगा? qatar में है। फ्रेंड्स अगर आपको सेम वीडियो इंग्लिश में देखना है तो आप रवि रीति क्लासेस को सब्सक्राइब कर सकते हो, ये हमारा इंग्लिश मीडियम चैनल है। और डेली करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए करंट अफेयर्स बाय रवि को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। फ्रेंड्स आप best current affairs topic wise यहाँ पे पढ़ाया जाता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 का फाइनल मैच किस स्टेडियम में खेला गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, लुसैल स्टेडियम जो कि qatar में है। लुसैल स्टेडियम जो कि qatar में है फ्रेंड्स, यहाँ पर फीफा विश्व कप 2022 का फाइनल मैच खेला गया है।
अगला क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 में अल रिहला किसका नाम था? सही आंसर होगा ऑप्शन ए फुटबॉल गेंद का नाम। फीफा विश्व कप 2022 में फ्रेंड जो अल रिहला है ये फुटबॉल गेंद का नाम है, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। फ्रेंड्स मैं आपको इस तरीके से पढ़ा रहा हूँ फ्रेंड्स कि आपका एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन छूटे ना। फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन का भी लेवल देख के पता लग रहा होगा कि सभी क्वेश्चन जो हैं एग्जाम ओरिएंटेड हैं। तो फ्रेंड्स आप एक एक क्वेश्चन ना एग्जाम से पहले अच्छे से रट लेना, एग्जाम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है मेरी इस वीडियो से। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो हमारे पूरे साल की जो eBook है जनवरी से लेकर दिसंबर 2022 तक की फ्रेंड्स वो आपको अगले हफ्ते अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। उसमें हमने सभी क्वेश्चन टॉपिक वाइज रखे हैं, आपको हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया जाएगा ताकि फ्रेंड्स आप उस eBook को खरीद सको। और 80% तक का हमने डिस्काउंट रखा है इस eBook में। फ्रेंड्स देखो इस eBook की खासियत क्या है कि ये eBook आपको सस्ती क्यों पड़ रही है, क्योंकि इस पर कोई भी आपका प्रिंटिंग का खर्चा नहीं पड़ेगा, कोई भी आपका कुरियर का खर्चा नहीं पड़ेगा। बस आपको लिंक पे क्लिक करके इस eBook को बाय करना है। सभी क्वेश्चन इसमें हमने टॉपिक वाइज रखे हैं, 6000 से ज़्यादा क्वेश्चन हमने इस eBook में रखे हैं, मतलब सभी क्वेश्चन टॉपिक वाइज, ताकि आपको चीज़ों को समझने में आसानी रहे। अगला क्वेश्चन, फीफा विश्व कप 2022 में विजेता टीम को कितनी इनामी राशि मिली है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी बयालीस मिलियन डॉलर। बयालीस मिलियन डॉलर की फ्रेंड्स इनामी राशि मिली है विजेता टीम को। और उपविजेता टीम को कितनी मिली है? तीस मिलियन डॉलर। अगला क्वेश्चन स्टार मार्क कर लीजिए, फीफा विश्व कप में दो बार गोल्डन बॉल अवार्ड किस खिलाड़ी ने जीता है? सही आंसर होगा option D Lionel Messi. Lionel Messi जो कि argentina के खिलाड़ी हैं फ्रेंड्स, इन्होंने फीफा विश्व कप में दो बार गोल्डन बॉल अवार्ड जीता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से क्वेश्चन को समझते हैं। लियोनल मेसी दो बार गोल्डन बॉल अवार्ड जीतने वाले इकलौते खिलाड़ी बने हैं। इससे पहले साल 2014 में इन्होंने गोल्डन बॉल अवार्ड जीता था। Now next question, सबसे अधिक पांच बार फीफा विश्व कप की विजेता कौन सी टीम है? सही आंसर है ऑप्शन सी ब्राज़ील। ब्राज़ील जो है फ्रेंड्स ये सबसे अधिक पांच बार फीफा विश्व कप की विजेता टीम रही है, ये आपको याद रखना है। ब्राज़ील ने कुल पांच बार फ्रेंड्स उन्नीस सौ अट्ठावन में पहली बार जीता था, फिर उन्नीस सौ बासठ में, फिर उन्नीस सौ सत्तर में, फिर उन्नीस सौ चौरानवे में या फिर दो हज़ार दो में, मतलब कुल पांच बार जीता है फीफा विश्व कप, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, फीफा विश्व कप का आयोजन किस वर्ष नहीं किया गया? सही आंसर है ऑप्शन ए 1942 और 1946 में फ्रेंड्स फीफा विश्व कप का आयोजन नहीं किया गया। अब देखो फ्रेंड्स मैं आपको ना फीफा विश्व कप 2022 में जो अन्य पुरस्कार विजेताएं हैं उनके नाम बता देता हूँ। फ्रेंड्स ये टेबल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें डायरेक्टली आपके 102 नंबर बनते हैं, ठीक है। तो गोल्डन बूट का अवार्ड किसने जीता है? खिलाड़ी का नाम है किलियन एम्बाप्पे। गोल्डन बॉल पुरस्कार ये जीता है लियोनल मेसी ने। गोल्डन ग्लव अवार्ड ये जीता है एमिलियानो मार्टिनेज ने।
फीफा यंग प्लेयर अवार्ड जीता है 2022 का फ्रेंड्स, ये जीता है एंसो फर्नांडिस ने। FIFA fair play award England की टीम ने जीता है। सिल्वर बूट अवार्ड ये जीता है लियोनल मैसी ने। कांस्य बूट पुरस्कार ये जीता है ओलिवियर गिरा गिरौद ने। सिल्वर बॉल पुरस्कार ये जीता है किलियन एम्बापे ने। और वहीं अगर हम बात करें ब्रॉन्ज बॉल अवार्ड जीता है लुका मॉड्रिक ने। फ्रेंड जितने भी आपको मैंने एडिशन पॉइंट बताए ना यहाँ पे टेबल में, ये सभी इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद फ्रेंड्स हम फीफा के बारे में जान लेते हैं। पूरे विश्व में जो फुटबॉल का खेल होता है उसे फीफा रेगुलेट करती है। Federation international de football association इसका फुल फॉर्म होता है। इसका मोटो है for the game for the world. स्थापना हुई थी 21 मई 1904 को। मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्ज़रलैंड में है। अध्यक्ष हैं जियानी इन्फेंटिनो। और फ्रेंड्स हम कुछ एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लेते हैं, ठीक है। पहले हम जानते हैं पहला फीफा विश्व कप के बारे में। पहला फीफा विश्व कप का आयोजन वर्ष 1930 में उरुग्वे में हुआ था और इसकी विजेता टीम थी उरुग्वे ही, ये आपको याद रखना है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ पहली बार फीफा विश्व कप का टीवी पर प्रसारण उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। और फ्रेंड्स हम जान लेते हैं भारत और फीफा विश्व कप का कनेक्शन क्या है। भारतीय फुटबॉल टीम ने फीफा विश्व कप में कभी भी हिस्सा नहीं लिया, ये आपको याद रखना है। सिर्फ एक बार भारत ने फीफा विश्व कप के लिए वर्ष 1950 में क्वालिफाई किया था, ठीक है फ्रेंड्स। अगला अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है पिछला फीफा विश्व कप 2018, मतलब मैंने आपको बताया कि चार वर्ष के अंतराल पे खेला जाता है। 2022 से पहले 2018 में खेला गया था, तो 2022 से पिछला विश्व कप फीफा विश्व कप जो है 2018 में रूस में खेला गया था। 2018 में खेला गया फीफा विश्व कप का 21वां संस्करण था। फीफा विश्व कप 2018 की विजेता टीम फ्रांस थी और उपविजेता टीम क्रोएशिया थी। अब हम बात कर लेते हैं अगले वाला, मतलब 2022 से अगला कब होगा, चार साल के बाद यानी 2026 में। तो तेईसवां फीफा विश्व कप 2026 में अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा देश में खेला जाएगा। फीफा महिला विश्व कप के बारे में हम जान लेते हैं अब। फीफा महिला विश्व कप 2019 फ्रांस में आयोजित हुआ था और इसकी विजेता टीम अमेरिका रही थी और यह खेल का आठवां संस्करण था। फीफा महिला विश्व कप भी चार वर्ष के अंतराल पर खेला जाता है। फीफा महिला विश्व कप 2023 का आयोजन ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में किया जाएगा, जो फ्रेंड्स अगला वाला है 2019 के अगला वाला, ठीक है। ये महिला वाली बात हो रही है अभी। और इस खेल का शुभंकर है तजूनी और यह खेल का नौवां संस्करण होगा। और फ्रेंड्स हम फुटबॉल खेल के बारे में जान लेते हैं। कुल खिलाड़ी कितने होते हैं, ग्यारह होते हैं। फुटबॉल से जुड़े कप देख लेते हैं, Rovers cup, Santosh trophy, Subroto cup, Durand cup, Ashutosh cup, Merdeka cup. Football से जुड़े शब्दावली देख लेते हैं, advantage clause, blind side, centre forward, corner kick, direct free kick, dribble, goal kick, hattrick marking, off side, penalty kick, red card, throw in and pink. अब देखो फ्रेंड्स यहाँ पे ना प्रमुख जो टीमें हैं उनके कप्तान के नाम लिखे हैं मैंने, ये बहुत बड़ी लिस्ट है, ठीक है। आपने क्या करना है इसका, या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और जो टॉप पाँच टीमें हैं ना इनके बारे में आपको बता देता हूँ, ठीक है। जैसे qatar है, Qatar टीम जिनका जो काफ़ी सुर्खियों में रहा है फ्रेंड्स, ठीक है, उसके बारे में आपको बताया था हसन अल हायदोस इसके कप्तान है। फ्रेंड्स यहाँ पे ना ये जो ये जो पांच देश मैं आपको बताने वाला हूँ ना, ये देश वो हैं कि जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते। फिर फ्रेंड्स इक्वाडोर देश है, इसके कप्तान है इनर वैलेंसिया। argentina देश के टीम के जो कप्तान है वो है लियोनेल मेसी। मोरक्को के कप्तान है रोमेन साइज। पुर्तगाल के कप्तान है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। बाकी फ्रेंड्स आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपके स्क्रीन पे मैंने लगा दिया है। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपको इसके नोट्स या पीडीएफ चाहिए तो आपको क्या करना है, मेरे वेबसाइट पे आना है जिसका नाम है W W W dot Ravi study I Q G K dot com, Ravi study I Q G K dot com. आपको गूगल पे या किसी भी इंटरनेट ब्राउज़र पे सर्च करना है मेरा website Ravi study I Q G K dot com. Friends इसका ना नोट्स मैं अपनी वेबसाइट पे डाल दूंगा, ठीक है, वहाँ से जाके फ्रेंड्स आप पढ़ सकते हो जितनी मर्जी बार फ्री में, ठीक है फ्रेंड्स। वेबसाइट हमने सिर्फ आपके लिए ही बनाया है क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि आप वीडियोस नहीं देख पाते हो तो आप कहीं पे बैठ के पढ़ सकते हो हमारी वेबसाइट से। हर टॉपिक्स के नोट्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। W W W dot Ravi study I Q G K dot com search करिए आप इंटरनेट पर। फ्रेंड्स ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। अब आपके दो क्वेश्चन का टेस्ट है, आप सभी ने दोनों क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने ये भी ज़रूर बताना है। दस लकी स्टूडेंट को हमारी तरफ से जो हमारे पूरे साल की eBook है वो बिल्कुल फ्री दिया जाएगा, तो आप सभी ने अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। और रवि अदिति ब्लॉग्स को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अपने Ravi Sir को आप लाइव देख सकते हो, रवि अदिति ब्लॉग्स, ये हमारा ब्लॉगिंग चैनल है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। फीफा विश्व कप 2022 की विजेता टीम कौन सी रही है? चार ऑप्शन है आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन टेस्ट का, फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया गया है? फ्रेंड्स दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ आप सभी की डिमांड पे जो हमारी पचास हज़ार जीके की बुक है वो फ्रेंड्स लॉन्च हो चुकी है। Ravi GK book पचास हज़ार question, Ravi GK book पचास हज़ार क्वेश्चन वाली बुक फ्रेंड्स लॉन्च हो चुकी है। इस किताब को आप फ्लिपकार्ट या अमेज़ोन से खरीद सकते हो फ्रेंड्स, ठीक है। और 95% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली आपको हमारी बुक से देखने को मिल जाते हैं। वहीं फ्रेंड दूसरी साइड में आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि मैं आपको मैंने आप सभी के लिए ना eBook डिज़ाइन करे हैं हर सब्जेक्ट के, Polity के, History के, Geography के, साइंस के। तो फ्रेंड उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप उस eBook को बाय कर सकते हो। 80% तक का डिस्काउंट रखा है हमने। और जो पूरे साल की जो करंट अफेयर्स की किताब है फ्रेंड्स उसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो भी eBook की फॉर्मेट में है, मतलब बहुत ही कम कीमत में फ्रेंड्स, मतलब एट्टी परसेंट तक का तो हमने डिस्काउंट रख दिया इसके ऊपर, उसे भी आप बाय कर सकते हो। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा। फ्रेंड देखो eBook का फ़ायदा क्या होता है, कि इस पर ना आपको कोई प्रिंटिंग का खर्चा नहीं पड़ता, ना ही कोई डिलीवरी का चार्जेस पड़ता है, कुरियर खर्चा पड़ता है, तो बहुत ही सस्ता पड़ता है। इसलिए आप eBook को ज़रूर बाय करें। लिंक मैं आपको दे दूंगा फ्रेंड्स, ठीक है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और टेलीग्राम पे भी हमसे आप जुड़ सकते हो, इंस्टाग्राम पे Ravi study I Q G के नाम से है, ठीक है फ्रेंड्स। ये तो फ्रेंड्स वीडियो कंप्लीट हो गई है और एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको और दे देता हूँ कि आप सभी की डिमांड आ रही थी, Ravi Sir आप लाइव आइए, तो फ्रेंड्स मैं लाइव आ चुका हूँ अपने ब्लॉगिंग चैनल के ऊपर, ठीक है। तो मेरे ब्लॉगिंग चैनल का नाम है रवि अदिति ब्लॉग्स, रवि अदिति ब्लॉग्स, ठीक है। आपको यूट्यूब पे सर्च करना है रवि अदिति ब्लॉग्स, फ्रेंड्स इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे अपने Ravi Sir को आप लाइव देख सकते हो, अदिति मैम को लाइव देख सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। रवि अदिति ब्लॉग्स जरूर सब्सक्राइब करें आप। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.